क्या ज़माना आ गया है, आजकल बल्ब में वाईफाई होता है और होल्डर पे कैमरा होता है। जी हाँ, ये जो होल्डर है इसमें कैमरा है। तो ये वाला हो गया एक नॉर्मल होल्डर, लेकिन यहाँ पे ये वाला जो काला सा डॉट है ये एक्चुअली एक कैमरा है। जी हाँ, सिर्फ होल्डर पे ही नहीं, आजकल चश्मा में भी कैमरा होता है। तो इस चश्मे में भी कैमरा है, इसमें भी कैमरा है। उसके अलावा ये जो मोबाइल चार्जर है इसमें भी कैमरा है। तो इसका वीडियो बन गया है, बाकी सबका मैं बनाऊंगा, लेकिन आज मैं रिव्यू करने वाला हूं इस holder C C T V camera का। ये देखने में होल्डर जैसा है, लेकिन एक्चुअली ये एक सी सी टी वी कैमरा है और हिडन कैमरा है या फिर स्पाई कैमरा है। तो इस कैमरा से आपको फ़ायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। मतलब जो कि ये देखने में एक होल्डर जैसा है, स्पाई कैमरा है, हिडन कैमरा है, किसी को पता नहीं चलेगा कि इसमें कैमरा है। तो इससे आप किसी पे निगरानी रख सकते हैं। कोई स्टिंग ऑपरेशन या सबूत इकट्ठा करने के लिए ये कैमरा काम आएगा। इसमें वीडियो के साथ ऑडियो भी रिकॉर्ड होता है और इसके अंदर आपको एक मेमोरी कार्ड लगाना पड़ेगा, उसी में ही वीडियो रिकॉर्डिंग होता रहेगा। उसके अलावा ये एक वाईफाई कैमरा है, मतलब इस कैमरा के फुटेज को आप दूसरे जगह से देख सकते हैं। मतलब जिस जगह पे आप इसको लगाएंगे उस जगह से ये वीडियो लाइव ट्रांसमिट करेगा अपने स्मार्टफोन पे, और आप कहीं से भी इस कैमरा को देख और सुन पाएंगे। इसके लिए एक ऐप आता है, उसको आपको अपने स्मार्टफोन पे डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ये थे फायदे। आप इसको अपने काम के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन गलत काम के लिए नहीं। जैसे कि हो गया बाथरूम पे इसको मत लगाइए। तो चलिए अभी बात करते हैं इस कैमरा से आपको नुकसान कैसे हो सकता है। तो जो कि ये देखने में एक होल्डर जैसा है, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके रूम पे, आपके घर पे ये लगा हुआ है। तो सावधान रहिए, आपके बाथरूम पे भी ये कैमरा हो सकता है, नहीं तो किसी होटल पे आप जाते हैं वहां पे भी ये कैमरा हो सकता है, तो उससे आपको नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए आज से आप अपने घर के नहीं तो कहीं पे भी जो होल्डर्स होते हैं उसको चेक कीजिए कि वहाँ पे इस टाइप का काला डॉट तो नहीं है। अगर काला डॉट है तो समझ जाइएगा कि वो कैमरा हो सकता है। लेकिन सिर्फ यहाँ पे ही कैमरा होता है ऐसा नहीं है, इसके अंदर भी कैमरा हो सकता है। तो ऐसे जो खाली होल्डर्स होते हैं उससे भी सावधान रहिए। लेकिन अगर होल्डर पे कोई बल्ब लगा रहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सिर्फ देखिए उसके चारों तरफ कोई काला छेद तो नहीं है। तो मैंने आपको बता दिया इस कैमरा का फायदा और नुकसान। तो अगर आपको यह कैमरा लेना है तो इसको खरीदने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी आप देख लीजिए इसके साथ आपको क्या क्या मिलेगा। इसका जो ऐप है उस ऐप में इस कैमरा को कैसे ऐड किया जाता है, कैसे आप इस कैमरा को लगाएंगे, उसके बाद इस कैमरा के वीडियो को दूसरे जगह से कैसे देख सकते हैं, और उसके अलावा इसका video sample कैसा है, वीडियो क्वालिटी कैसा है, सब कुछ देख लीजिए। उसके बाद आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो बॉक्स में ज़्यादा कुछ नहीं आता है। सबसे ऊपर ये वाला हो गया यूज़र मैनुअल, वहाँ पे जो ऐप है उसका नाम लिखा हुआ है, तो इसको आपको स्मार्टफोन पे इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो उसके बाद ये वाला हो गया holder camera. चलिए निकालते हैं इसको। तो बॉक्स में और कुछ नहीं है। और इस holder camera के साथ आपको ये वाला प्लग भी मिलेगा, तो डायरेक्टली आप इसको स्विच बोर्ड पे लगा के प्लग कर सकते हैं, नहीं तो इस वायर को काट के इसको नॉर्मल होल्डर के जगह पे लगा सकते हैं। आप खुद भी कर सकते हैं, नहीं तो इलेक्ट्रिशियन का भी हेल्प ले सकते हैं। तो अभी चलिए देखते हैं इस होल्डर को पास से। तो ये जो होल्डर है देखिए एकदम नॉर्मल होल्डर जैसा ही है। तो यहाँ पे आप बल्ब को लगा सकते हैं।
तो बल्ब लग चुका है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं कि ये लाइट जलेगा कि नहीं। तो देखिए जल रहा है, मतलब एज ए नॉर्मल होल्डर भी ये काम करता है। और इसको पावर देते ही ये कैमरा रिकॉर्डिंग करना शुरू करता है। तो इस कैमरा पे आपको एक माइक्रो एस डी कार्ड लगाना पड़ेगा जो इसके पीछे है। तो ये वाला हो गया माइक्रो एस डी कार्ड slot और यहाँ पे एक टेप लगा हुआ है। चलिए इसको निकाल के देखते हैं कि अंदर पे क्या है। तो यहाँ पे सर्किट वगैरह है। तो चलिए अभी यहाँ पे एक माइक्रो एस डी कार्ड लगा देते हैं। तो मैं लगा रहा हूँ थर्टी टू जी बी का, आप यहाँ पे up to one twenty eight G B का लगा सकते हैं। तो देखिए लग चुका है। तो इसी में ही वीडियो रिकॉर्डिंग होता रहेगा कंटिन्यूअसली। और जब micro S D card full हो जाता है तब ये ऑटोमेटिकली मेमोरी कार्ड को फॉर्मेट करता है और दोबारा नया वीडियो रिकॉर्डिंग करता है। तो अभी ये रेडी है यूज़ करने के लिए, लेकिन इसका जो लाइव प्रीव्यू है उसको स्मार्टफोन पर देखने के लिए आपको ये वाला ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो चलिए वो वाला ऐप डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये वाला हो गया ऐप। तो चलिए अब इसको इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल हो चुका है। चलिए अब इसको ओपन करते हैं। अलाउ करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आया है ऐड now, तो ऐड now पे टैप करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे थ्री मोड दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं पहला वाला सिलेक्ट करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले इसको पावर देना पड़ेगा। तो मैंने इसमें पावर दे दिया है। अभी मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि अभी गलती से भी इस होल्डर पे उंगली मत डालिए, क्योंकि इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का करंट आ रहा है। उसके बाद अभी सेटअप करेंगे। उसके लिए ऐप में ये वाला जो मोड वन है उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद लोकेशन ऑन करना पड़ेगा, मतलब जी पी एस को ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे दिया है गो टू वाईफाई कॉन्फ़िगरेशन, तो वहाँ पे मैंने टैप किया। तो यहाँ पे ये वाला जो T U T two two four ये वाला आया है, इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। मतलब इस कैमरा से भी वाईफाई एमिट होता है और यही वाईफाई अभी यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। अभी बैक चलेंगे। तो बैक चलते ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली कैमरा ऐड हो चुका है। अब इसको श्योर करेंगे। उसके बाद मेरे घर का जो वाईफाई है उसको सिलेक्ट करने के लिए बोला है। मेरा घर का वाईफाई ये वाला है। अभी उसका पासवर्ड भी डालना पड़ेगा। अभी ओके करेंगे। तो अभी ये जो होल्डर है, होल्डर कैमरा है, मेरे घर के वाईफाई राउटर के साथ कनेक्ट हो रहा है। तो देखिए सक्सेसफुल बताया है। अभी मैं यहाँ पे टैप करके इसके लाइव प्रीव्यू को देख सकता हूँ। तो ये देखिए कैमरा लाइव हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हैं कैमरा ऑनलाइन है, ये लाइव है कैमरा पूरा। इसको फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं यहाँ पे टैप करके। तो चलिए ठीक से दिखा देता हूँ मैं। तो अभी आप देख सकते हैं कैमरा पूरा ऑनलाइन है और ये रिकॉर्डिंग करना शुरू कर दिया है और इसका लाइव प्रीव्यू मेरे स्मार्टफोन पे आ रहा है। तो ये रहा मैं, क्लियरिटी भी ठीक ही लग रहा है मुझे, एच डी क्वालिटी है, फुल एच डी बोला है कंपनी ने। तो थोड़ा सा घुमा के मैं आपको दिखा देता हूँ रूम, उसके बाद बाहर का भी दिखा देता हूँ। चलिए, तो ये देखिए क्लियरिटी ठीक है, अच्छा है। इसको C C T V camera as a C C T V camera आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं ऐप में क्या क्या फीचर्स है। तो ऐप में यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, इसको दबाने से आपके स्मार्टफोन पे वीडियो रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा वायरलेसली। मतलब आप दूर से ही कैमरा का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन पे। मतलब कैमरा में जो माइक्रो एस डी कार्ड है वहाँ पे तो रिकॉर्डिंग होगा ही, उसके अलावा आप रिमोटली भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन पे। तो ये सब था इस कैमरा का सेटिंग्स और ये था इसका ऐप। तो चलिए अभी देखते हैं इस कैमरा का वीडियो क्वालिटी डे का और नाइट का।
तो ये है इस कैमरा का वीडियो क्वालिटी डे का, इंडोर का, और इस कैमरा से ऑडियो भी रिकॉर्ड हो रहा है अभी। तो देख लीजिए इसका क्वालिटी। तो इसका जो क्वालिटी है वो है H D, full H D भी नहीं है, तो ठीक ठाक ही है अच्छे लाइटिंग कंडीशन पे।
तो ये था एक बहुत ही खतरनाक कैमरा। तो ये कैमरा आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो अगर आपको ये लेना है तो इसको खरीदने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको आज का जो वीडियो है काम का लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और इस तरह के यूनिक वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो जल्दी से मिलते हैं एक दूसरे प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।